हमेशा की तरह फिर से आप सभी का ग्रेट वेलकम है। आज फाइनली SSC GD 2023 की जितने भी एस्पिरेंट्स हैं या फिर आप SSC GD का एग्जाम दे चुके हैं या देने वाले हैं, ये वीडियो उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकती है, क्योंकि पूरे स्टेट वाइज, जी हाँ, ये एकदम सही डाटा, मतलब बता दूं मैं तकरीबन तीन लाख बच्चों का सर्वे प्लस हमारा पोल जब सक्सेस हुआ तभी हमने इसको फिर पब्लिश किया। अब मैं बता दूं आपको कि आज की वीडियो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण क्यों हो सकती है, क्योंकि SSC GD का जो आपको सबसे बड़ा कंफ्यूजन था, जो आपका सबसे बड़ा डाउट था कि सर SSC GD का कट ऑफ कितना जाएगा, क्या सर हम पास हो सकते हैं, सर मेरा पैंतीस नंबर आया है, सर मैं तो इतना नंबर लाया हूँ, मेरा तो फिजिकल में मैं सोच भी नहीं सकता, सर ऐसे कमेंट्स आते हैं, आपको विश्वास नहीं होगा। आप ही लोग भाई में से कितने लोग ऐसे होंगे जो खुद ही बताइए कि पचास से कम क्वेश्चन करके आए हैं, किसी ने पैंतालीस क्वेश्चन किया है, कोई चालीस क्वेश्चन करके आया है SSC GD की परीक्षा में। मैं बिल्कुल अनुमानित आगे पीछे हो सकता है, लेकिन आज की जो वीडियो है बहुत शानदार, धमाकेदार, बहुत ही अच्छी होने वाली वीडियो। तो सबसे पहले वीडियो को शुरुआत करते हैं, तो आप लोग से एक निवेदन है और हमेशा की तरह मैं बोलता हूं आपको कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे क्या है कि आपको इन फ्यूचर कोई भी update army, navy, air force या पैरामिलिट्री फोर्स या SSC GD या जितने भी डिफेंस फोर्सेस, आरपीएफ या जितने भी विभाग की भर्ती आती है तो आपको सबसे पहले मिल पाएगी कोई भी government job all over India, tenth pass, twelfth pass, eight pass. चलिए सबसे पहले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग के लिए खुशखबरी वो भी देख लेते हैं।
अगर आप CISF की तैयारी करना चाहते हैं तो एकमात्र पब्लिकेशन चक्षु पब्लिकेशन, जिससे आप अपनी जीत का परचम लहरा सकते हैं। Assistant sub inspector, stenographer, head constable के लिए सबसे बेस्ट बुक, जिसमें आपको 20 प्रैक्टिस सेट, साथ ही दो हज़ार चार सौ पचास एमसीक्यू, साथ में ही गारंटी हंड्रेड परसेंट की कि आप इस पुस्तक से अगर तैयारी करते हैं तो आपको कोई भी सफलता से नहीं रोक सकता। एक मैं टोल फ्री नंबर भी दिखा रहा हूं जिससे आप इसमें क्यूरी या कहीं से भी ये, ये बुक आप प्राप्त कर सकते हैं। DPRISCRIPTION में नीचे लिंक भी दिया गया है, वहां से भी इस बुक को आप प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही ऑफलाइन किसी भी नज़दीक बुक स्टोर में ये आपको मिल जाएगा। इसमें आपको जितने भी क्वेश्चंस और इसमें जो विषय सूची है एग्जाम ओरिएंटेड से बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही लाभदायक है। देखिए जो प्रैक्टिस सेट इसमें है लास्ट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, साथ ही जितने भी क्वेश्चन है वो आए हुए हैं लास्ट ईयर में, इसमें हर एक चीज विस्तार से और सटीक के माध्यम से बताया गया है। तो इस बुक से जरूर तैयारी करें। पेज क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही बढ़िया है। आज ही जाएं और चक्षु पब्लिकेशन से तैयारी करें।
तो आई थिंक आपने खुशखबरी देख ली होगी। अब खुशखबरी देख ली है तो आपको एक चीज़ बता दूं मैं कि आपको मेरी बात अब एक मिनट तक सुनना पड़ेगा, क्योंकि मैं इंपॉर्टेंट बात आपको बता रहा हूँ। ऐसे कई विद्यार्थी हैं जिनका मार्क्स आ रहा है टोटल हम बता रहे हैं थर्टी नाइन, फोर्टी टू या फोर्टी सेवन, इसके लगभग अगर आपके स्कोर आ रहे हैं तो ये वीडियो में आगे स्टे कीजिएगा, मतलब आगे तक देखिएगा। क्यों? क्योंकि उन बच्चों को ऐसा लगता है कि हमारा तो सर होगा ही नहीं, हम क्यों सर फिजिकल की तैयारी करें। तो अब उनको सुन लीजिए, पिछली बार से वैकेंसी इस बार ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है? तो पंद्रह से तीस बीस हज़ार ज़्यादा है। इस बार पैंतालीस हज़ार कुछ भर्ती आई है जिसमें आठ गुना पास किए जाएंगे। आपको ये बात कोई नहीं बताएगा जो मैं आज बता रहा हूँ, ये पहला फैक्टर है।
अब सर इसमें मेरा नाम कैसे आ सकता है सर, मेरा इतना कम मार्क्स है? तो पहले बता दें कि इस बार फॉर्म भी कम फिलअप हुए हैं। पिछली बार पच्चीस हज़ार कुछ वैकेंसी आई थी जिसका बारह गुना हुआ था, तो फॉर्म भी ज़्यादा फिलअप हुए थे, तो फॉर्म भी फिलअप कम हुए थे। दो फैक्टर, अगर आप एनसीसी होल्डर हैं या आप ध्यान रखेगा एबीसी कोई भी हो, या आपने कोई भी सेट में एग्जाम दिया हो, उसमें एक या दो क्वेश्चन तो एरर निकल ही जाता है जिसका आपको ग्रेस मार्क्स मिलता है। प्लस बता दें नॉर्मलाइजेशन अभी बाकी है, लेकिन सभी विद्यार्थी को और एक बात बता दें, SSC GD का कट ऑफ इस बार कम जाएगा, इस बार कम जाएगा, फॉर्म फॉर्म कम फिलअप हुआ है, वैकेंसी ज़्यादा है। पेपर का जो पहले था वो इजी आ रहा था, उसके बाद पेपर का जो है मॉडरेट हुआ और अब हार्ड हो चुका है, ध्यान रखिएगा। तो ऐसा भी बोला जा रहा है कि जो बाद में 23 दिसंबर के बाद जो एग्जाम दे रहे हैं उनको 10 नंबर ऐड ऑन होके मिलेगा, मतलब हो सकता है मे बी नॉट, मैं ये बोल रहा हूँ कि ये कंफर्म है, बट ये न्यूज़ आपने भी सुनी होगी, हमने भी सुनी, और हमारे तकरीबन मेरा यही आज का मुद्दा था कि आप लोग का, आप लोग को प्रेरित करना, आपका मनोबल ऊंचा करना, ताकि आप ऐसा ना हो कि गिव अप कर दें, SSC GD का एग्जाम दे दें और अभी नहीं करें फिजिकल तैयारी, और बाद में जैसे ही रिजल्ट आए तब दौड़ना चालू करेंगे, तब सोचेंगे मेरा फिजिकल में हो जाए, तो आपको फिजिकल में नहीं हो पाएगा, क्योंकि 5 किलोमीटर है, हलवा नहीं है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।